हेलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल इंडिया स्टडी लर्ण में दोस्तो अगर आप 9th, 10th, 12th या फिर दोस्तो B.A.B.S.C.B. किसी से भी अगर आपने स्कॉलर्शिप वाला फॉर्म भरा है और आपका स्कॉलर्शिप अभी त नहीं मिला है तु जो ऐसे में ङूज़तों हो सकता आपका जो ओनलाइन आबेदन जो आपने दिया था वो रिजैक्त हो गया होगा दोस्तों ऐसे में आपको जल्दी से सुधार करवा लेensus है तो सुधार कब से और कब तक होगा और आपका पैसा कब तक आ जाएगा मैं आप करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल वाले आइकन के घंटे को भी बजा दीजे ताकि दोस्तों हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक से पहले जरूर पहुंच सके तो चलिए दो फटा-फट इस्टार्ट करते हैं मैं इनका लिंक जो है डिस्केशन बॉक्स में दे दूँगा आप वहां से डायेटली स्पेच पे आ सकती हो आने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा से स्कॉल डाउन करना है करते जाना है देन दोस्तों आने के बाद यहां पे देखिएगा एक लेटेस्ट निउस करके एक डाउनलोड करना यह बला ठीक है लेटेस्ट टेवल पोस्ट में टिक एक उपन हो जाएगा उपन होने के बाद दोस्तों इनमें सारी चीजे दी गई है कब आपका स्कॉलर्शिप मिलेगा जिनका जिनका रिजेक्ट हो गिया या पैसा अभी तक नहीं मिला है उनको सुधार यहां दोस्तों आपको जानने के लिए इस सेनको डाउनलोड करने के बाद आपको स्कॉल्ड़ डाउन करते जाना है करने के बाद आपको 13 नमर वाले अपसेंस पर आना है तुरूटियों को छात्र द्वारा ठीक करके पुना आवेदन ओनलाइन सब्मिट किया जाना यानि कि दोस्तों यहाँ देके साफ साफ बता दिया है की गई तुरूटियों को छात्र द्वारा ठीक करके पुना आवेदन ओनलाइन सब्मिट करना जो दोस्तों उनकी तीथी 19 दिसंबर से लेकर के 28 दिसंबर तक है ठीक है तो दोस्तो अभी टाइम है आपको 19 दिसंबर से लेकर 28 दिसंबर तक आपको जो है जिनका जिनका reject हुआ है वो दोस्तो आपको सुधार करवा लेना है दोस्तो आप सबसे पहले अपना status चेक कर लिजेगा कि आपका सुधार यानि कि कुछ प्राब्लम तो नहीं आपका सब्मिट नहीं हुआ है तब आपको सुधार करवाना है अगर आपको status चेक करना नहीं आता हमने पहले ही उन से related एक वीडियो बना रखा है status चेक करने के लिए scholarship वो वाली वीडियो आप जरूर देख लीजेगा आपको समझ में आ जाएगा देन दोस्तों बात करते हैं आपको scholarship पैसा कब मिलेगा तो आपको इसी notice में आना है और नीचे scroll down करना है यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखेंगे 19 नमर वाले options में यहाँ पर देखें बता दिया है जनपद इस्तरिय विभाग याधिकारी के digital signature से lock data के आधार पर किसोगर के e-payment के तहत PFMS चातर चातराओं के बचत बैंक खातों में सीधे धनरासी अंतरित किया जाना यानि दोस्तों आपका जो पैसा है वो सीधे bank account में जाएगा और 25 जनवरी 2020 तक सभी के bank account खाते में जो जो भी student दी होंगे उनका जो है पैसा चला जाएगा इस तरीके से और ये 22 जनवरी से जाना start होगा और 25 जनवरी तक सभी के account में चला जाएगा दें दोस्तों इस तरीके से दोस्तों आपको सुधार करवा लेना है सबसे पहले आप इस data check करने के बाद ही आपको यानि की सुधार करवाना है इसके अलाबा दोस्तों अगर आपने विहार बोट से metric या फिर इंटर first division पैसा अगर आपको अभी तक नहीं मिला है तो हमने भ वाली वीडियो देख लिजेगा आपको पता चल जाएगा कि कब मिलने वाला है मैटिक इंटर वाला फर्स्ट डिविजनला पैसा आई होब दोस्तों ये छोटा से वीडियो आप लोगों के लिए अच्छा लगा होगा थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए चनल पर नया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा तो दोस्तों फिर मिलते अगले कोई नई इंफोमेशन के साथ तब तक के लिए जैहिन वंदे मात्रम